वेलकम फ्रेंड्स गैजट प्रिंस्पल चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज का टॉपिक है इस वीडियो में इस स्पीकर कैसे काम करता है आप इस स्पीकर का इस्तमाल कई जगे पे तो करते हैं मगर उसके पीछे की साइंस या उसके पीछे का प्रिंस स्पीकर के पीछे की प्रिंस्पल और साइन्स तो दोस्तों हम इस्तमाल कई जगे ऐसे कॉमन तौर पर करते ही हैं जैसे हमारा ब्लुथूथट स्पीकर हो गया, मारो साउंड बॉक्स हो गया, होम थीयटर हो गया, टेलिवीजन हो गया, सेल्फोन हो गया, स्मार्ट फोन हो अज़े पिचर पूरी नोगया और ऑट में समया yap करते मगर उसके टेशन सा हूं साइंस नहीं जानते तो उसके पीछे की क्या साइन तब हुष करने वाँ दोस्तों स्पीकर के में कॉपोनेंट बारे में बात कीच जाएक बैन की एक वह स्पीकर में आपको में कॉम परनेन्ट मेगनेट जाती है और उसके बाद आपको दो इनपूट्स स्वाइर दी जाती है प्लस माइनस की जिसके द्वारा साउंड सिगनल जा पाता है तो इस स्पीकर में जो copper coil है उसका main काम यही है दोस्तो इसमें Michael Faraday का जो law है उसका इस्तमाल किया जाता है अगर आपके कोई भी copper coil है या circular copper coil है उसमें हम permanent magnet को inject करते हैं continuously हम inject और current generate होता है अगर हम उसको oppositely किया जाए मान लीजिए आप मेगनेट है उसमें copper coil inject की जाए बार बार तो उसमें भी induced current generate होता है तो यही principle हम speakers में use कर पाते हैं जब हम copper coil में current release करते हैं electricity उसमें rotate होती है या जाती है तो जो magnet है उससे attract या repel होती है audio signal पे तो कोई भी आपके copper coil है उसमें electricity generate की जाए दोस्तो तो वो magnet से attract करती है इसी property का या इसी principle का use हम speaker में करते हैं अगर आप पे कोई पुराना speaker है तो आप उसमें देख सकते हैं आपको copper coil मिलेगी उस copper coil के ठीक पीछे आपको permanent magnet और दो आपको plates दिखेंगी एक back plate एक front plate उस back plate में आपको मिलेगी एक middle में आपको cylindrical rod मिलेगी उसी copper उसी cylindrical rod में वो जो copper coil है वो attract करने के बाद slide करती है उस copper coil के साथ आपको speaker के सामने एक paper दिखेंगा दोस्तो उस paper का ही काम है vibration से multiple vibration में convert करके आवाज या जो आपकी voice है उसको multiple times में generate करना उस paper का काम क्या होता है दोस्तो वो paper उस coil से attached होता है उस attached के कारण दोस्तो जब audio signal जाते हैं या sound signal जब जाते हैं उस coil में आपको जो दो inputs दिये होते हैं उससे sound signal जाता है तो जब वो sound signal की frequency change होती है तो attraction की property कम या जादा होती है इसके कारण दोस्तो spring जैसा generate होता है आगे पीछे वो paper होता है जिसके कारण vibration generate होती है उसी vibration के कारण जो आपकी voice है उसको multiple times में उसकी frequency बढ़ा दी जाती है उसकी frequency जब वो बढ़ जाती है या उसके heart जब बढ़ जाता है तो वो हमें loud speaker या home theater की speaker जैसा काम करता है तो speaker का main जो law उसके पीछे principle है Michael Faraday का law है जब भी कोई भी copper coil में induced current generate होगा तो वो किसी भी magnet से attract होगी इस property का use हम speaker में कर पाते हैं तो आई होप आपको इस वीडियो अच्छी लगी अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को like कीजेगा और हमारे गैज़ेट स्प्रिंपल चैनल को subscribe कीजिएगा और bell का icon दवाना ना भूले और comment में आप बताईएगा कि आपको आने वाली वीडियो कैसी और किस topic पे चाहिए दान्या